सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन 11 का ए करते हैं और बड़े गौर से सुनना, समझना, देखना, महसूस करना, नोट करना, लिखना, सब करना। सही है? देखो लिखा हुआ है Chemicals A and B are formed by mixing X, Y and Z in the ratio of eight is to three is to four and four is to three is to eight respectively. पहले जुमले में उसने ये बोला कि दो Chemicals, दो तरह के Chemicals हम बनाते हैं, ठीक है। एक हम बनाते हैं केमिकल A और एक हम बनाते हैं केमिकल B। केमिकल A जब हम बनाते हैं तो केमिकल A बनाने के लिए हम X, Y और Z ये तीन तरह की चीज़ों को मिक्स करते हैं। और जब B बनाते हैं तो भी हम लोग X, Y और Z मिलाते हैं और जब इसको मिलाते हैं, पकाते हैं तो B बन जाता है। और एक रेशियो दे दिया। अच्छा, आठ तीन चार कितना बनता है? पंद्रह, ठीक है ना। इसका मतलब एक सीधी सी बात करता हूं, मिसाल के तौर पे लेट से मैं ए के पंद्रह लीटर बना रहा हूं, मिसाल के तौर पे ए के मैं पंद्रह लीटर बना रहा हूं। अगर मैं ए के पंद्रह लीटर बनाऊंगा तो उस पंद्रह लीटर में, उस पंद्रह लीटर में एक्स कितना होगा? आठ, वाई कितना होगा? तीन, जेड कितना होगा? चार। पंद्रह कहाँ लिखा है? कहीं नहीं लिखा। इसीलिए मैंने कहा, क्या बोला, अगर, अगर पंद्रह लीटर बनाऊंगा, अगर पंद्रह लीटर बनाऊंगा, अगर का मतलब अगर, ठीक है। लिखा है कहीं पंद्रह बना रहा है? नहीं। अगर मैं पंद्रह लीटर बनाऊंगा तो आठ लीटर एक्स, तीन लीटर वाई और चार लीटर जेड होगा। अगर पंद्रह नहीं बनाएंगे तो, तो नहीं होगा। अगर तीस बनाऊंगा, अगर तीस लीटर बनाऊंगा तो सोलह लीटर एक्स होगा, छह लीटर वाई होगा और आठ लीटर जेड होगा, है ना। इसी तरह से अगर मैं बी के पंद्रह लीटर बनाऊंगा तो चार लीटर एक्स होगा, तीन लीटर वाई होगा आठ लीटर जेड होगा। कहीं लिखा है पंद्रह लीटर बनाऊंगा? नहीं, एज्यूम किया है। तुम तीस एज्यूम कर लो, पैंतालीस एज्यूम कर लो, पंद्रह सौ एज्यूम कर लो, पंद्रह करोड़ एज्यूम कर लो, ठीक है। लेकिन अगर हम पंद्रह पंद्रह लीटर बनाएंगे तो ऐसा चलेगा, हर पंद्रह लीटर में ये रेशियो चल रहा होगा। फिर बोलते हैं the cost per litre of X Y and Z is rupees three hundred, two forty and one eighty respectively. ये ये खर्चा होता है। अब यहाँ तक जो है ना, यहाँ तक, यहाँ तक, यहाँ तक हम एक काम करते हैं, हम ये ढूंढते हैं ए, ए का एक लीटर कितने का पड़ता है। हम ये देखते हैं ए का एक लीटर कितने का पड़ता है। पहले पंद्रह लीटर की बात करते हैं। ए के अगर पंद्रह लीटर बनाऊंगा, अगर मैं ए के पंद्रह लीटर बनाऊंगा ना, अगर मैं ए के पंद्रह लीटर बनाऊंगा तो उसमें आठ लीटर एक्स होगा। एक लीटर एक्स कितने का है?
तीन सौ का।
तो आठ लीटर कितने का आएगा? आठ इंटू तीन सौ,
दो हज़ार चार सौ।
दो हजार चार सौ का आएगा ना। एक्स का एक लीटर तीन सौ का है तो आठ लीटर कितने के होंगे? चौबीस सौ के। और फिर अगर मैं वाई के तीन लीटर इसमें मिलाता हूं, एक लीटर वाई का कितने का? दो सौ चालीस का, तो तीन लीटर कितने के हुए?
सात सौ बीस।
सात सौ बीस के। और अगर मैं बेटा मैं पंद्रह लीटर ए बना रहा हूं, पंद्रह लीटर ए बनाऊंगा, उसमें आठ लीटर एक्स डलेगा। एक लीटर एक्स कितने का है? एक लीटर एक्स इसने यहां पे लिखा हुआ है ना, the cost per litre of X तीन सौ, वाई दो सौ चालीस, जेड एक सौ अस्सी। एक लीटर तीन सौ रुपए का है तो आठ लीटर कितने का होगा? आठ इंटू तीन सौ यानी कि चौबीस सौ का। एक लीटर वाई दो सौ चालीस रुपए का है तो तीन लीटर वाई कितने का होगा? तीन इंटू दो सौ चालीस। जेड का एक लीटर एक सौ अस्सी रुपए का है तो चार लीटर कितने का होगा? चार इंटू एक सौ अस्सी, अस्सी या आठ इंटू तीन सौ प्लस तीन इंटू दो सौ चालीस प्लस चार इंटू एक सौ अस्सी, ये क्या है?
कॉस्ट एक एक
ये कॉस्ट है। किसकी कॉस्ट है? ए के पंद्रह लीटर बनाने की कॉस्ट है, क्योंकि ए के पंद्रह लीटर में ये चीजें जो डलती थी, ए के पंद्रह लीटर में ये चीजें डलती थी।
पर लीटर।
आठ लीटर तीन सौ वाला एक्स, तीन लीटर दो सौ चालीस वाला वाई और चार लीटर एक सौ अस्सी वाला जेड, ये ए बनाने के लिए डलता था, ए के पंद्रह लीटर बनाने के लिए डलता था। इसको कैलकुलेट करोगे तो कितना आता है? कितने लीटर की कॉस्ट है ये? अगर एक लीटर की कॉस्ट मालूम करनी हो तो क्या करूंगा? पंद्रह से डिवाइड करूंगा।
समझ रहे हो बात को? देखो ए के 15 लीटर की टोटल कॉस्ट आ गई है, और सॉरी एक लीटर की कॉस्ट आ गई 256। बात क्लियर है? सही है ना? 8 लीटर 300 वाले डाले, 3 लीटर 240 वाले डाले, 4 लीटर 180 वाले डाले, ये खर्चा हुआ। इसमें 15 लीटर ए बना, तो अगर ये 15 लीटर की कॉस्ट है, इसको 15 से डिवाइड करेंगे तो 256 का 1 लीटर पड़ता है, ये पता चलेगा। अगर हम ऐसा नहीं करते, अगर हम एज्यूम करते कि ए के 30 लीटर बनाए तो 256 आंसर आता क्या? आता भाई आता। कैसे आता सर? देखो जब 30 लीटर ए एज्यूम करते तो क्या ऊपर एट इंटू थ्री हंड्रेड लिखते हैं? क्या करते? सिक्सटीन इंटू थ्री हंड्रेड लिखते हैं। जब 30 लीटर एज्यूम करते तो थ्री इंटू टू फोर्टी लिखते हैं, नहीं सिक्स इंटू टू फोर्टी लिखते हैं। जब 30 लीटर एज्यूम करते तो क्या फोर इंटू वन एटी लिखते हैं, एट इंटू वन एटी लिखते हैं, और नीचे 15 नहीं होता फिर?
लेकिन अजम्पशन में सर पंद्रह की जगह एक लीटर भी तो कर सकते हैं।
कर लो जो करना है कर लो, पाव कर लो, आधा किलो कर लो, किलो कर लो, नहीं आएगा।
फिर रेशो में रेशो में सर फर्क आएगा फिर उसका।
क्यों आएगा भाई? नहीं आएगा।
जब आप बोल रहे हो पंद्रह से तीस में सोलह हो जाएगा, आठ से सोलह हो जाएगा, तो पंद्रह से एक।
हाँ हाँ, तो 15 के बजाय 7.5 कर लो तो 4, 1.5 और 2 हो जाएगा, और कम कर दो। कभी भी रेशो में फर्क नहीं आएगा। रेशो में क्यों फर्क आएगा? एक रेशो में वो मिला रहे हैं ना चीजें, ठीक है, एक रेशो में वो चीजें मिला रहा है ना। जिस तरह से पिज्जा है, अगर एक रेगुलर है, लार्ज है, एक जंबो है, एक स्मॉल है, तो अगर वो रेस्टोरेंट वाले ने सोचा हुआ है कि यार लार्ज पिज्जा में इतना आटा लगाऊंगा, इतनी मुर्गी डालूंगा, इतनी चीज़ डालूंगा, इतनी सब्जियां डालूंगा, अब वो लार्ज के बजाय स्मॉल बना रहे हैं तो ये थोड़ी नहीं यार डबल रोटी तो लार्ज वाली लेते हूँ, चीज़ वो रेगुलर में जो डालता हूँ वो लेता हूँ। हर चीज़ उस रेशो में कम करेगा ना, है ना, हर चीज़ एक रेशो में ही कम होगी। घर में तुम नाश्ता कर लो, तुम्हारे अम्मा अंडा बना रही हैं, तो एक अंडा बनाने के लिए जितना घी तेल डल रहा होगा और नमक उस पर या आ, क्या कहते हैं काली मिर्च डल रही होगी, अगर 4 अंडे होंगे तो क्या होगा, नमक ज़्यादा बढ़ेगा ना, तेल भी बढ़ेगा, ठीक है ना, उसी रेशो में बढ़ेगा ना। तो भाई हर चीज़ एक रेशो में कम या ज़्यादा होने का मतलब ये है कि 15 के बजाय 30 एज्यूम करो, 45 एज्यूम करो, 15 के बजाय 7.5 एज्यूम करो, एक एज्यूम कर लो, तो उसी रेशो में वो चीज़ भी डिस्ट्रीब्यूट होकर कम ज़्यादा होती रहेगी। पर केजी या पर लीटर का अमाउंट तो यही बनेगा, आप चेक कर लेना। आप इसको 30 कर लेना तो ऊपर 16 इंटू तीन सौ और छः इंटू दो सौ चालीस और आठ इंटू एक सौ अस्सी कर कर 30 से डिवाइड करोगे, यही आंसर बनेगा, चेंज नहीं होगा आंसर। ठीक है, हमने सिर्फ ये पता कर लिया है कि 1 लीटर ए कितने का पड़ता है। क्यों? इसलिए क्योंकि हमें क्या करना था, अभी सवाल थोड़ी खत्म हुआ था, आपने रीड किया होगा आगे उससे सी बनाना है।
ए और बी को मिलाकर सी भी तो बनाना है ना, तो हमें पहले ये तो पता चले ए कितने का पड़ता है, बी कितने का पड़ता है, फिर सी बनाएंगे। अच्छा, बी, बी की बात करते हैं। अगर बी के 15 लीटर बनाता हूं,
सर बी का एक लीटर बना दे डायरेक्ट।
अगर बी का 1 लीटर बनाऊंगा ना तो थोड़ा सा हिसाब करना मुश्किल हो जाएगा, इसलिए क्योंकि चीज़ों को हमें जो है ना रेशियो में बहुत वो कम करने के लिए 4 को जो है ना वो 15 से डिवाइड करना पड़ेगा, 3 को 15 से डिवाइड करना पड़ेगा, 8 को 15 से डिवाइड करना पड़ेगा, तो वो डेसिमल्स आएंगे ना, राउंडिंग ऑफ एरर हो जाएगा। तो ज़्यादा बेहतर ये जो रेशियो दिया हुआ है उस रेशियो में ही चीज़ बना लें,
पूरे रेशियोज को ऐड करके टोटल कर
हाँ उस हिसाब से बना लें तो गड़बड़ नहीं होगी, ठीक है ना। अब अगर मैं बी का 1 लीटर का हिसाब करता हूं तो मैं ये कह सकता हूं कि बी बनाने के लिए चार लीटर, 4 लीटर 300 वाला एक्स जाएगा जमा 3 लीटर 240 वाला वाई जाएगा जमा 8 लीटर 180 वाला जेड जाएगा, और इसमें 15 लीटर बी के बनेंगे। 1 लीटर कितने का आया? 224 पर लीटर, ठीक है। अगेन अगर मैं 15 के बजाय 30 लीटर एज्यूम करता तो वो 4 8 हो जाता, 3 6 हो जाता और 8 16 हो जाता, लेकिन फी लीटर कीमत यही आती, फी लीटर कीमत यही आती, ठीक है ना। तो मुझे ये पता चल गया कि ए का 1 लीटर कितने का पड़ता है, मुझे ये पता चल गया कि बी का 1 लीटर कितने का पड़ता है। आगे इसने क्या बोला, chemical C is produced by mixing chemicals A and B in a certain ratio. अब उसने बोला अब मैं क्या करता हूं, पहले ए बनाता हूं और बी बनाता हूं। ए बी बनाने के लिए क्या इस्तेमाल करता है, X Y Z, X Y Z. अब ए बी तैयार हो गए, ए बी तैयार हो गए। अब ए बी को मिलाकर क्या बनाता है, ये सी बनाता है। और सी में ऐसा नहीं करता कि 1 लीटर ए डाला 1 लीटर बी डाला,
डायरेक्ट हज़ार देना।
सी में किसी एक रेशो में ये ए बी मिक्स करता है। मिसाल के तौर पे हो सकता है 3 लीटर ए मिलाता हो तो 2 लीटर बी मिलाता हो, हो सकता है 10 लीटर ए में 1 लीटर बी मिलाता हो, हो सकता है 1 लीटर ए में 50 लीटर बी मिलाता हो, कुछ भी कर सकता है ये, कुछ भी कर सकता है। लेकिन ये बोलता है कि मैं ए और बी को अब मिलाकर और सी बनाता हूं और किसी खास रेशो में इसको मिलाता हूं। जिस तरह से ऊपर इसने ए के लिए बोला था ना, ए बनाने के लिए मैं 8 हिस्से एक्स के, 3 हिस्से वाई के और 4 हिस्से जेड के डालता हूं तो 15 हिस्से ए के बन जाते हैं। इसी तरह से किसी एक तरतीब में ये जो है ना वो सी बनाता है। लेकिन सी बनाने के लिए क्या करता है, ये ए और बी को मिक्स कर देता है।
फिर इसने बोला if total cost of producing 1000 litres of chemical C is 252,000, find the ratio of chemicals A and B in chemical C. अब इसने ये बोला कि मैंने एक बार हजार लीटर, हजार लीटर सी बनाया और वो हजार लीटर सी कितने का पड़ा इसको? 252,000 का पड़ा। तो ये बोलते हैं बताओ मैंने किस रेशो में ए और बी को मिलाया होगा। अब देखो एज्यूम कर लो, एज्यूम कर लो ए जो है ना, ए उसके ए लीटर डाले, छोटा वाला ए लिख देते हैं, और केमिकल बी जो दूसरा केमिकल था ना उसके छोटा वाला बी लीटर मिक्स करे, इन दोनों को मिक्स करा तो क्या बना? तो मैं ये कह सकता हूं A plus B is equals to हजार। ए क्या है? छोटा वाला ए क्या है? जितना ए डाला। छोटा वाला बी क्या है? जितना बी डाला। मिलाया तो क्या बन गया? सी बना, लेकिन सी के कितने लीटर? हजार लीटर। मिसाल के तौर पर 800 लीटर ए डाला, 200 लीटर बी डाला, हजार लीटर सी बन गया। मिसाल के तौर पर 100 लीटर ए डाला, 900 लीटर बी डाला, हजार लीटर सी बन गया। मिसाल के तौर पर 1 लीटर ए डाला, 999 लीटर बी डाला, हजार लीटर सी बन गया। बहरहाल हमें यह पता चल गया जितना भी उसने ए डाला प्लस जितना भी उसने बी डाला, एक डब्बे में इसने ए और बी जब डाल दिया तो क्या बन गया? हजार लीटर सी बन गया। क्योंकि सवाल में लिखा हुआ था ना कि इसने हजार लीटर, हजार लीटर सी बनाया, ठीक है ना। जितना भी उसने ए डाला प्लस जितना भी बी डाला इज इक्वल्स टू हजार। ऐसा तो नहीं हो सकता ना ये 1300 लीटर ए डाले और 200 लीटर बी डाले और सी बन जाए हजार लीटर, नहीं, तब तो 1500 बनेगा ना, 1300 और 200 तो 1500 होता है। लेकिन इसने ए और बी मिक्स किया और सी बन गया और सी के हजार लीटर बन गए। छोटा ए क्या बता रहा है? छोटा ए क्या है? ए के क्या? ए के कितने लीटर डाले, ए के कितने लीटर डाले। छोटा बी क्या बता रहा है? बी के कितने लीटर डाले, ठीक है। छोटा ए आपको बता रहा है कि ए के कितने लीटर डाले और छोटा बी आपको बता रहा है बी के कितने लीटर डाले, और जब इन दोनों को मिक्स किया तो ये कितना बन गया? हजार।
ऐसा हो सकता है कि छोटा ए 800 हो और बड़ा बी 200, तो टोटल कितना बनेगा? हजार। एक मिसाल है। ऐसा हो सकता है कि छोटा ए 300 हो और बी जो है ना वो 700, तो भी क्या बनेगा? हजार। तो कहने का मकसद ये है कि इसने जब ए प्लस बी दोनों को ऐड किया तो हजार बना, पहली बात। दूसरी चीज इसने बोला कि जब मैंने ए और बी को मिक्स कर कर हजार लीटर सी बनाया ना, तो मेरा खर्चा two fifty two thousand rupees लगा, मेरा खर्चा two fifty two thousand rupees लगा। अब देखो गौर से सुनो, एक लीटर ए कितने का पड़ता है मुझे
टू फिफ्टी सिक्स।
और एक लीटर बी कितने का पड़ता है मुझे? ऐसे ही एज्यूम करते हैं। कैसे?
ऐसे ही।
ऐसे। क्या एज्यूम करते हैं कि हमने ए के 800 और बी के 200 लीटर्स डाले थे, एज्यूम करते हैं, सोचने पे कोई पाबंदी नहीं है ना, तो हमने एज्यूम कर लिया। क्या कर लिया हमने? एज्यूम। कैसे? ऐसे। अगर मैं एज्यूम करता हूं 800 लीटर ए और 200 लीटर बी डाला, तो यार एक लीटर ए कितने का आता है? 256 का। तो 800 लीटर का खर्चा कितना होगा? 800 इंटू 256 है ना। और 200 लीटर अगर मैंने बी डाला तो 200 इंटू 224 कितना आ रहा है खर्चा? 800 लीटर अगर मैं ए डालता हूँ 256 वाला और 200 लीटर बी डालता हूँ 224 वाला, तो खर्चा कितना बनता है? Two, two forty nine six hundred. ये बन रहा है, दोनों को ऐड कर करना। क्या ऐसा हो सकता है? क्या ऐसा हो सकता है कि ए के 800 और बी के 200 लीटर डाले हो? नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि कॉस्ट वो नहीं आ रही। इसको ये चीजें कितने की पड़ी थी? लेकिन सर पहली शर्त तो पूरी हो रही है भाई, दोनों शर्तें पूरी करनी थी। क्या? पहली शर्त ये थी कि जब ए और बी को मिलाया जाए तो 1000 लीटर सी बने। दूसरी शर्त ये थी कि उसका जो खर्चा, उस पर लगने वाला जो खर्चा हो वो टू फिफ्टी टू थाउजेंड हो। अगर मैंने एज्यूम किया कि 800 लीटर ए डाला और 200 लीटर बी डाला तो खर्चा two forty nine six hundred बन रहा है, इसका मतलब ये आंसर नहीं हो सकता। ये बात क्लियर है ना? ये आंसर नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता सर? इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि इसका खर्चा टू फिफ्टी टू थाउजेंड नहीं बन रहा। बन रहा है? नहीं बन रहा। बात क्लियर है?
जी सर।
अब मुझे एक बात बताओ, अगर इसका खर्चा two forty nine six hundred बन रहा, इसने जो मिक्सचर किया होगा वो 800 लीटर ए और 200 लीटर बी तो नहीं होगा ना?
इसने जो मिक्सचर किया होगा उसमें ए ज्यादा होगा या बी? ए ज्यादा होगा। क्यों? क्योंकि पर लीटर ए की कॉस्ट ज्यादा है, इसका खर्चा ज्यादा हुआ है, ऐसा लग रहा है ना। देखो 249,600 का खर्चा हुआ है हमारे हिसाब से, अगर ये 800 लीटर ए के और 200 लीटर बी के डालता, इसका खर्चा हुआ तो 252,000 है, यानी कि हमने जो हिसाब किताब कर कर दिया उसके हिसाब से इस, इसका खर्चा 2400 रुपये कम है। तो इससे महंगी वाली चीज़ ज़्यादा डाली होगी ना, तभी इसका खर्चा ज़्यादा हुआ होगा। टोटल चीज़ तो 1000 ही डालनी थी। तो सर अब हम कैसे ढूंढेंगे, क्या ऐसे ही करते रहेंगे? नहीं, आप एक काम करो ना, 256 मल्टीप्लाइड बाय ए मल्टीप्लाइड बाय छोटा ए प्लस 224 मल्टीप्लाइड बाय छोटा वाला बी इज इक्वल्स टू 252,000। ये क्या किया सर? देखो जितना भी ए डाला, जितना भी ए डाला, 700 है, 800 है, 1000 है, 300 है, हमें नहीं पता, लेकिन जितना भी ए डाला मल्टीप्लाइड बाय 256, इससे क्या आएगा? ए इंटू 256 से क्या आएगा कि ए पर कितना खर्चा लगाया, जो ए डाला उसका कितना खर्चा बना, जितने भी लीटर डाले मल्टीप्लाइड बाय फी लीटर कॉस्ट ना, प्लस 224 इंटू बी, जितना भी बी डाला मल्टीप्लाइड बाय 224, बी पे लगने वाला खर्चा, और इन दोनों के खर्चे का टोटल 252,000 होना चाहिए, तो इक्वल्स टू 252,000। अब जरा इन दोनों इक्वेशंस को हम पहले तो सॉल्व करते हैं। देखो ये दो शर्तें सवाल में इन वर्ड्स लिखी हुई थी, ए बी डालेगा तो 1000 बनना चाहिए, ए प्लस बी 1000 होना चाहिए। दूसरा 256 इंटू ए यानी कि ए पे लगने वाला खर्चा प्लस 224 इंटू बी, बी पे लगने वाला खर्चा, ये दोनों का खर्चा टोटल 252,000 होना चाहिए। अब इन दोनों को जरा सॉल्व करते हैं कैसे। देखो ए प्लस बी अगर 1000 के बराबर है तो ए कितना होगा? ए होगा 1000 माइनस, आ गया वो, ए कितना होगा? 1000 माइनस बी होगा, ठीक है। यार एक काम करो, उमर है फाइनेंस से ले लो, सही है ना, मैं आ रहा हूं नीचे साइन करने, तुम ले लो। A is equal to 1000 minus B. अच्छा दूसरे में इसको सब्स्टिट्यूट अगर हम करते हैं 256, ए की जगह हम लिख देते हैं 1000 minus B plus 224 B is equal to 252,000।
अच्छा 256 इंटू थाउज़ेंड कितना होगा? 256,000 होगा minus 256 B plus 224 B is equals to 252,000। अब ये 256,000 राइट साइड पर जाएगा तो 252,000 में से माइनस होगा तो माइनस चार हजार, यहां पर क्या होगा? माइनस थर्टी टू बी। तो बी कितना बनेगा बताना जरा, 4000 को डिवाइड करो 32 से, 125, सही है ना? बी 125 आ रहा है। अच्छा ए कितना होगा? ए होगा हजार माइनस एक सौ पच्चीस, कितना आता है?
आठ सौ
875। यही आंसर आ रहा है क्या? ये सही आंसर बताएं जिससे भी बताएं दोनों। चलो चेक कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं। कैसे चेक करेंगे सर? मुझे बताओ कि क्या अगर मैं ए के 875 लीटर और बी के 125 लीटर ऐड करूं तो 875 और 125 हजार होता है। पहली बात पूरी हो रही है इसकी। इसकी पहली शर्त क्या थी कि ए के जितने भी लीटर मिलाओगे प्लस जितने भी बी के लीटर मिलाओगे तो हजार बनेगा, बन रहा है, ऐसा ही है ना। दूसरी इसकी शर्त क्या थी कि जो मेरा टोटल खर्चा हुआ था वो टू फिफ्टी टू थाउजेंड हुआ था। देख लेते हैं कैसे। 875 लीटर अगर मैं ए के मिलाता हूं, एक लीटर कितने का आता है? 256 का, प्लस 125 लीटर अगर मैं बी के मिलाता हूं, एक लीटर कितने का आता है? 224 का। चेक करो क्या 252,000 बन रहा है। इसका मतलब इसने क्या किया होगा सी बनाने के लिए, ए के 875 लीटर और बी के 125 लीटर मिलाकर सी के 1000 लीटर बनाए होंगे और उसका खर्चा 252,000 आ रहा है। एक आखिरी बात, इसने हमसे क्या पूछा था जरा इसका find the ratio of chemicals A and B. इससे हमसे ये थोड़ी पूछा था ए कितना मिला है बी कितना मिला है, इससे हमसे ये पूछा नहीं, इससे हमसे ये नहीं पूछा कि ए कितना मिलाया बी कितना मिलाया। अगर ये बोलता कि ए कितना मिलाया बी कितना मिलाया, उस शर्त में मेरा आंसर 875 और 125 होता। इसमें बोला ए और बी को मिलाने का रेशियो क्या था। जब आपको रेशियो ढूंढना हो ना ए टू बी का, तो 875 यानी कि ए की क्वांटिटी को बी की क्वांटिटी से डिवाइड करो, क्या आता है? सेवन ओवर वन यानी कि सेवन इज टू वन।
सी में ए और B का जो रेशो है ना वो सेवन इस टू वन है। सेवन इस टू का वन का मतलब ये है कि अगर ये सी के आठ लीटर बनाता है, वैसे से आठ नहीं बनाए, कितने बनाए? हजार लीटर। लेकिन अगर ये आठ लीटर बनाता है तो सात लीटर ए डालता है, एक लीटर बी डालता है। इस रेशियो में वो मिलाता है। सोलह लीटर बनाता है तो चौदह लीटर ए डालता है, दो लीटर बी डालता है। ठीक है जी, तो ये आपका ये पहला सवाल था।
कहते कौन से?